आज अक्सर मेरे पास नौजवान आता है, कहता साहब हम दो कमियाँ मैं देखता हूँ और मैं बार बार अपनी संस्थाओं से इस बारे में कहता हूँ कि शासन की योजना जिनके लिए बनाई जाती है उनको योजनाओं की जानकारी नहीं हो पाती। कारण है हमारी शिक्षण संस्थाएँ, प्रशिक्षण संस्थाएँ एक प्रकार का तटस्थ भाव रखती हैं शासन की योजनाओं से। उनके लिए अनिवार्य होना चाहिए कि वे केंद्र और राज्य सरकार की हरेक उन योजनाओं के साथ जुड़ें जो लोककल्याण के लिए हैं, जो रोजगार के लिए हैं, जो स्वावलंबन के लिए बनी हुई हैं। उन योजनाओं की जानकारी उन्हें होनी चाहिए, पॉलिसीज की जानकारी उन्हें होनी चाहिए। और दूसरा, बैंकों के पास भी उस प्रकार की एक वो होनी चाहिए कि शासन की कौन सी योजना किस युवा के लिए, किस उद्यमी के लिए कहाँ पर उपयोगी हो सकती है। और बैंक भी अगर अपने नोडल अधिकारी के माध्यम से उस प्रकार के कार्यक्रमों को आगे बढ़ा देगी तो जो हमारे पास अक्सर नौजवान आते हैं कि हमें बैंक से लोन नहीं मिल पा रहा है, हमें इस क्षेत्र में कहाँ जाना है, अगर ये दो संस्थान मिलकर के इस कार्यक्रम को आगे बढ़ा दे तो जनपद का हमारा जिला उद्योग केंद्र और जिला प्रशासन बैंकर्स के साथ मिलकर के न केवल बैंकों के व्यवसाय को आगे बढ़ाने में बहुत बड़ी मदद कर सकता है, बल्कि पैसे का तो यही एक पुरातन व्यवस्था भी है कि अगर आप पैसा एक जगह जमा कर देंगे तो डंप हो जाएगा, तो उसकी वैल्यू वहीं पे स्थिर हो जाएगी। अगर हम उसको सर्कुलेशन में लेके आ जाएँगे तो उसकी वैल्यू भी बढ़ेगी। और मुझे लगता है पैसा जितना मार्केट में जितना घूमेगा, जितना उसकी रफ्तार बढ़ेगी, उतनी ही तेजी के साथ वह अर्थव्यवस्था को भी मजबूती प्रदान करते हुए आपके व्यवसाय को भी बढ़ाने में मदद करेगा। और बैंकों को इस दिशा में आगे बढ़ने की इस कार्य योजना के साथ आगे कार्य करना होगा।